हेलो दोस्तों के एल्टी क्लासेस में आप सबी का स्वागत आज हम बात करने वाले हैं अमेरिका का एरान पर हमला आगे क्या होगा, कई लोग ये भी मान रहे हैं, कई देश ऐसे भी मान रहे हैं, कि ये तिर्थी भी सीयूद का सुरू आज त है, क्योंकि फर्स्ट वर्ल्ड है वो सुरू हो चुका है तो इसके बारे हम बात करेंगे कि हुआ क्या है और किसके करण से माना जा रहा है है तो सबसे पहले सफ़िए अमेरिका ने इरान के जनरल सुलिमानी की हत्या कर दिया नगित दिन से इस cách इन सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहता हो जिससे क्लियर हो जायगा氣 को यहाँ पर अर्ती देख सकते हैं तो और लोग भी मारे गए हैं कि माध्यम से ये पहली बार ऐसा नहीं है कि ये इरान बे पहली हमला हो इसके पहले कुछ दिन पहले ही पचीस इरानी जो सैनिक है उनको मारा गया था अमेरिका की माध्यम से इस तरह से हवाई हमले हमेशा समय समय पर अमेरिका करता रहता और इसके सबसे ताकतवर कमांडर यही थे और कई आने देशों के यह उस तरह सोतने की रणनीती कार्य थे कई देसों के राष्टपती और प्रधर्मनत्री को ये रणनती बना के देते थे कि चाएवो आतंगवादी से कैसे लड़ा जाया या अमेरिका से कैसे सजग रहा जाए इसके बारे हम ये रड़निती बढ़नाते थे जिसके काड़ से ये अमेरिका के निगाह में ये आतंगवादी भी घोसित कर दिये गए थे और इनका जो बच्पन की थोड़ा समय बात करूँ बच्पन की बात किया जा ये जो मैं आपको इमेज दिखा रहा हूँ यहाँ पे आप इमेज देख सकते हैं यही है कमांडर कासिम सुलिमानी जिनकी हत्या कर दे गई है तो ये इनका बच्पन बहुत ही गरीबी में इनका प उसी तरह से ये इरान के दूसरे ताकतवर्थ व्यक्ति माने जाते हैं देश के राष्टपती इरान जो देश महां के राष्टपती हसान रुहानी जी है उनसे भी और विदेश मंत्री जो है वहाँ पे इरान के उनसे भी अधिक लोगपरी ये माने जाते हैं यह खाड़ी 2012 में दिली में इस्राइल दूतावास पर हुए हमले के नाम आये था 2019 में देश का सरवोच सैन सम्मान आडर आप जुल्फिकार मेडल भी इनको प्रदान किया गया था इरान के इन्हें इरान के जो लोग है इरान देश के लोग है इरान या इराक हो यहां की लोग इनको हीरो मानते थे चाये वो किसी देश को रणनती बनाके देना हो या ISI जो संगट है न आतमवादी संगट है न उसको भी खतम करने का या अपने देश में कम करने का जो उसका पावर था उसको कम करने का सबसे अधिक सरे इन्ही को जाता है अमेरिका और इरान का जो रिश्टा है वो आज दो साल से खटाराब नहीं है इह लगबग 6-8 वर्सों से जो मैं आपको बता रहूँ लगबग आज से 6-8 साल पहले से ही अमेरिका और इरान का रिश्टा गरवड हो चुका है इसे जो हमला किया गया है अमेरिका के माध्यम से एरान देश में तो एरान के जो सरकार है और एराक की जो सरकार है दोनों देशों ने अपने सेना को तयार रहने के लिए का है कि हम इसका बदला लेंगे आगे बात किया है अमेरिका देश ने क्यों एरान देश में इस तरह से क चुनां प्रोमाद्ध को हो जपान में हो या दच्छिड कोरिया में हो वहां पे जो तैनाथ हैं हम सभी को अपने देश में वापस कराएंगे लेकिन ऐसा नहीं हो पाई इसके कारण सी ऐसा बिवाद हो चुका है कराण से अलग होने के बाद 2019 में रेवो ले उसनरी जो गार से कह सकते हैं कि जिसके ये कमंडर माने जा रहे थे उसको आतंगवादी घोसित किया गया था लेकिन अब की बार उनके जो पर सुगा और जो अंगुली में अंगुठी जो पहने हुए थे इसके माध्यम से ये फिक्स हो गया है सरकार ने दावा किया है कि अब की बार ये मारे गये हैं और इसको देखते हुए अमेरिका ने वहाँ पे 35 और सैनिक और एक्स्ट्रा सैनिक माध्यम से वहाँ पर स्टिति को कंट्रॉल किया जाह और सबसे बड़ा मुद्दा ये बाना गया है कि 2019 जो आमेरिका ने कि ह Our जो संगठन है और उसने कार ने यह बदला देश के लगबग हजारों सैनिकों को मारा था एक डाटा प्रोवाइट किया गया है कि 2003 से लेके 2011 के बीच में 672 अमेरिकी सैनिकों को इसने संगठन ने मारा है तो इसके कारण से अमेरिका देश हमेशा इसको निगा चाहे और अदेशों सभी निगा लगाए थी कि इनको कम अ चाहे तो चलिया हम बात करते हैं प्रभाव के बारे में इन दो देशों के बीच में जो युद हो चुका है सुरु हो चुका है हो चुका है इसको लेकर क्या प्रभव कड़े गा तो सबसे पहला यह नहीं माना जा रहा है कई लोग यह न ए8000 के लोग cens के जिक्ण आप 204 शुरू हरे यह इसा कि पहला चुकार दूसरा हो चुका यह तीसरा बाणा जारा है कल यह हम लगगा उसके बाद से ही कल से ही महेंगाई देखनें हो कमीली रूप्या कमजोर हो चुको है डालर के मुकाबले मे सियर बाजार में भी गिरावट देखनें मिली है इर्धन सभी महेंगे हो चुके हैं रोजगार का संगट क्योंकि रोजगार का संगट यह चीज समस्या वड़ी आ रही है कि भारत के 80 लाक लोग जो खाड़ी देश है चाहे वो इरान हो इराक हो सौधी अरब हो कुए तो यहां पे भारत के 80 लाक लोग काम करते हैं उसी तरह से एक करोड से अधिक लो जो निमेश हैं वो भी घटेंगे क्योंकि उनको डेर है कि यहां पर कभी भी आतंगवादी घटना हो सकती है इसके लिए वो अपना इस तरह से जो निमेश है उसको सुरचित करके दूसरे देश में निमेश करने की कोशिज करेंगे तो इस तरह से लगबग 8-10 प्रभाव पड़ेगा यह पूरे देश पर पड़ेगा यह सिर्फ भारत पर नहीं पड़ेगा यह अन्य देश पर भी पड़ेगा चाये वो पाकिस्तान हो अमेरिका हो हर देशों में यह जरूर इफेक्ट देखने को मिलेगा इसके बाद हम बात करेंगे कि भारत देश के उपर अगर ये दोनों देश के बीच में आगे युद होता रहा आगे चलता रहा तो भारत के उपर क्या प्रभाव पड़ेगा भारत के लिए सबसे बड़ी समस्या ये है कि भारत जितना अमेरिका से मित्रता रखता उसी तरह सो उतना ही इरान देश से मित्रता रखता है 80,000,000 भारती खाड़ी देशों में रहते हैं उसी तरह से एक करोड से अधिक भारती अमेरिका देश में रहते हैं तो दोनों देशों से संबन हमको अच्छा रखना होगा क्योंकि ये हमारे लिए सबसे बड़ी मजबूरी होगी बारत की स्थिती इस समय वैसे ही गड़बड चले चाहे हो अर्त वेयोउस्ता हो, रोजगार को लेकर हो हर चीज को लेकर भारत में इस समय वैसे ही गड़बड चल लए है महिगाई भी बहुत अधिक बढ़ चुकी है तो भारत को 32,100 करोड रुपए प्रती वर्स के हिसाब से घाटा उठाना पड़ेगा ये भारत के लिए बताएगा है पेट्रोलियम पदार सबसे अधिक महेंगे होंगे तो सबसे अधिक प्रभाव भारत को ही होगा चाबाहर जो पोर्ट है उसकी जो समस्यार ये उस पर उपर संकट आएगा कट या ऐसा युद्ध की स्थिति बनती है क्योंकि जो समुन्द के माद्यम से जो पैपार होता उसके उपर जरूर प्रभाव पड़ेगा अगर ये युद्ध होता है तो चलिए हम बात करते हैं आगे कि आने देशों की प्रितकिरिया क्या आई है चाए वो फ्रांस हो या रूस हो सभी देशों ने अपनी प्रितकिरिया दी है तो क्या क्या कहा है सभी ने इसे पर देश को लेकर जो यह अमरीका के माद्यम I makers अने उनके उपर हमला किया गया तो इस तरह से यह बहुत हीुश्ट है उसके बाद चीन डेश ने कहा कि कि सभी लोग सांती बनाये रखे चाहे हो अमेरिका हो या अरान हो इराक हो भी सांती बनाये रखने की जरूरत है किया गया अमेरिका के माध्यम से यह कायरता पूरे किसी भी देश में आप बिना उस देश के प्रमिशन के अगर इस तरह से हवाई हमले या कोई भी सहने हमला करते हैं तो वह बहुत ही कह सकते कि उन्हों उसका उलंगन माना जाता है कि उसके लिए उसने का हमें ऐसा विश्वास नहीं था कि अमेरिका ऐसा कुछ करेगा जिसके माध्यम से पूरे देश की जो प्राबलम है या विश्व की जो समस्या है वह आगे और बढ़ सकती है आने वाले समय में कि इसके बाद इराक देश ने भी कहा कि इसा कुछ भी निंदर ते इसलिए ऐसा इसा इनले समे में यह जो युद्ध है क्योंकि दोनों देशों की सेनाय क्यों तयार हो रहे हैं चाहे वो इराक हो इरान हो दोनों देशों की सेनाय क्यों तयार किया जा रहा है दोनों देश को राष्टपती ने कह दिया कि हमारी सेनाय जो है वो बदला जरूर लेंगी अमेरिका से अब यह कैसे बदला रहेंगी यह तो आगे देखना होगा कि आज इस तरह से हमला यह किया कि उसी तरह से यह लोग भी हमला करेंगे या किसी आन्य तरह से या आन्य कोई भी इनके पास है जो माध्यम उसके माध्यम से यह हमला करने की कोशिस करेंगे जैसे ही कोई इन्फार्मेस नाएगी म मैं आपको जरू सुचीत करूँगा इसी प्रेकार से बने रहने के लिए आप सभी दोस्तों का KLD Classes की ओर से धन्यवाद